नमस्कार दोस्तों, वन इंडिया मैं प्रशांत आप सभी का स्वागत करता हूं। जिम्बाब्वे और बांग्लादेश के बीच एकमात्र टेस्ट मैच में बांग्लादेश ने हैरान कर देने वाला खेल पहली पारी में दिखाया है। 7 जुलाई को शुरू हुए मैच के पहले दिन बांग्लादेश ने टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करने का फैसला किया था। पहले बल्लेबाजी करने उतरी बांग्लादेश की शुरुआत अच्छी नहीं रही थी और एक समय टीम ने छह विकेट 132 रन पर गंवा दिए थे, लेकिन यहां से निचले क्रम के बल्लेबाजों ने जोरदार संघर्ष दिखाया और टीम ने चार सौ अड़सठ तक स्कोर को पहुंचा दिया। बांग्लादेश के Mahmudullah और Taskin Ahmed ने टेस्ट क्रिकेट में मिलकर एक नया रिकॉर्ड इस दौरान बना दिया। दोनों ने मिलकर नौवें विकेट के लिए एक सौ इक्यानवे रनों की पार्टनरशिप कर दी। टेस्ट क्रिकेट के इतिहास में नौवें विकेट के लिए की गई ये दूसरी सबसे बड़ी पार्टनरशिप का रिकॉर्ड है। टेस्ट में नौवें विकेट के लिए सबसे बड़ी साझेदारी का रिकॉर्ड साउथ अफ्रीका के मार्क बाउचर और पेट सिमकॉस के नाम है। दोनों ने साल उन्नीस सौ अंठानवे में पाकिस्तान के खिलाफ जोहान्सबर्ग टेस्ट मैच में नौवें विकेट के लिए एक सौ पंचानवे रनों की साझेदारी की थी। Mahmudullah ने इस दौरान दो सौ अठहत्तर गेंदों पर एक सौ पचास रनों की पारी खेली, जिसमें सत्रह चौके और एक छक्का लगाया। इसके अलावा लिटन दास पांच रन से शतक से चूक गए। दास ने एक सौ सैंतालीस गेंदों पर पंचानवे रनों की पारी खेली। इससे पहले Mahmudullah और अबुल हसन ने दो हज़ार बारह में वेस्टइंडीज के खिलाफ खुलना टेस्ट में नौवें विकेट के लिए एक सौ चौरासी रनों की पार्टनरशिप की थी। जिम्बाब्वे के खिलाफ हरारे टेस्ट में Mahmudullah ने अपने टेस्ट करियर का पांचवां शतक लगाया और एक सौ पचास रन बनाकर नाबाद रहे। बांग्लादेश की ओर से Mahmudullah के अलावा मोमिनुल हक ने सत्तर, लिटन दास ने पंचानवे रन, वहीं Taskin Ahmed ने एक सौ चौंतीस गेंदों पर पचहत्तर रन बनाए। Taskin Ahmed टेस्ट में बांग्लादेश की ओर से दसवें नंबर पर बल्लेबाजी करते हुए सर्वोच्च स्कोर बनाने वाले बल्लेबाज बन गए। जिम्बाब्वे की ओर से Blessing Muzarabani ने चार विकेट लिए। इसके अलावा डोनाल्ड ट्रिपानो और विक्टर नाउची ने दो दो विकेट लिए। बांग्लादेश की पारी खत्म होने के बाद बल्लेबाजी करने उतरी जिम्बाब्वे ने दूसरे दिन का खेल खत्म होने तक एक विकेट के नुकसान पर एक सौ चौदह रन बना लिए हैं। फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। तमाम अपडेट्स के लिए बने रहें वन इंडिया के साथ।